प्लस B whole square इसका फर्मूला हो जाता है A square plus 2AB plus B square नमबर 2 में है A minus B whole square इसका फर्मूला है A square minus 2AB plus B square आप कहीं पर देखेंगे कि ये इस form में भी लिखा जा सकता है A square plus B square plus 2AB सिर्फ ये 2AB लास्ट में है A square plus B square plus 2AB अगर आप इसे लिखना है तो A square plus B square minus 2AB आप A square plus 2AB plus B square भी लिख सकते है या A square plus B square plus 2AB लिख सकते है नमबर 3 A square plus B square का फर्मूला A square plus B square का फर्मूला हो जाता है A plus B whole square A plus B whole square minus 2AB और A minus B whole square plus 2AB आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं अगर यहाँ पर plus है तो यहाँ minus होगा अगर यहाँ minus है तो यहाँ plus होगा A plus B whole square minus 2AB A minus B whole square plus 2AB यह दोनों फर्मूला हो गया A square plus B square का अगर यहाँ पर plus है तो यहाँ minus है तो यहाँ पर क्या होगा प्लस नमबर 4 में चलते हैं A square minus B square इसका सिर्फ एकी फर्मूला A square minus B square करकर फर्मूला A plus B A minus B A plus B A minus B So यहाँ पर 4 फर्मूला हो गया है नमबर 5 में चलते हैं नमबर 5 A cube plus B cube A cube plus B cube का फर्मूला हो गया था A plus B A square minus AB plus B square यहाँ पर plus है यहाँ minus है A plus B A square minus AB plus B square नमबर 6 में A cube minus B cube A cube minus B cube का फर्मूला हो गया a minus b a square plus a b plus b square जैसा कि आप देख सकते हैं अगर यहाँ पर plus है तो शुरू में plus और यहाँ पर minus अगर यहाँ minus है तो शुरू में minus और यह दोनों क्या होगा plus जस्ट ट्रिक्स यूज करना है और आपको learn खुद में खुद हो जाएगा a cube plus b cube का formula हो गया a plus b a square minus a b plus b square whole cube a plus b whole cube का formula हो जाता है a cube plus 3a square b plus 3ab square plus b cube एक यह formula हो गया कहीं कहीं पर आप देखेंगे कि ऐसा भी लिखा रहता है a cube plus 3ab a plus b plus b cube अगर यह वाला formula आपको याद है तो यहाँ पर सिफ यह common लियावा है 3, 3 so common हो गया है यहाँपर a square a है so a common b b square है तो b common यहाँपर a square है तो a plus yहाँपर b square है तो बचा a b ऐसा भी लिख सकते है या a cube plus b cube plus 3ab a plus b आप ऐसा भी लिख सकते है तो main formula a cube plus 3a square b plus 3ab square plus b cube आपको यह याद करना पड़ेगा यहाँ दोनों से common लिया गया है 3ab आप यह याद कर सकते हैं नूबर 8 में आ जाता है मिल्सका फर्णूला कि ऐसका फर्मुला एक क्यूब माईने स्क्वाइर और यहां पर यहां पर a plus b whole cube में all the terms are positive सब terms किया है पर positive है अगर यहाँ पर a minus b cube का formula निकालना है तो पहला positive फिर negative फिर positive फिर negative अब यहाँ पर देखना है यहाँ से अगर हमें common लेना है तो एक तो यह formula हो गया दूसरा formula हो जाता है a cube minus 3ab यहाँ से common ले जाएगा बचेगा a minus b यहाँ पर minus कैसे आया यहाँ पर plus है अगर minus common ले तो यहाँ पर sign change करना पड़ेगा minus minus हो जाता है plus minus b cube और दूसरा formula हो गया a cube a minus b whole cube का formula a cube minus 3ab a minus b plus minus b cube तो यह हुआ algebra का complete formula of algebra अगर आपको वीडियो अच्छी लेगी होगे तो प्लीज हीट दा लाइक बटन शेर विट यह फ्रेंट्स एंड विश ताप आफ वीडियो यू वांट अन मा चैनल प्लीज सस्क्राइब और आपको किस टाप की वीडियो चाहिए प्लीज हमें कॉमेंट में बताइए सो मैं आने वाले दिनों में उस टापिक पर वीडियो बना के अप्लोड करूंगा बहुत शुक्रिया लास्त तक देखने के लिए करो प्लीज प्लीज टूंगा बहुता के लाएए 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 लाएफ लाएए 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 लाएए